हेलो फ्रेंस आज मैं बनाने वाली ही बहुत ही टेस्टी मिठाई और ये बहुत कम चीजों में बनके रेडी हो जाती है और बहुत कम बजट में बनके रेडी कर लेंगे आप घर पे ही बना लेंगे बहुत ही टेस्टी मिठाई और ये बहुत सब्ट सा बनके रेडी कर लेंग सब्सक्राइब कर दीजिए और बै लाइक को और दाबा दीजिएगँ पो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मेले और चैनल पर नए हैं तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो चलिए इन्हें बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं लिए हूँ एक मिकसर जार और आधा कब मैं डाली हूँ नायल का बुरादा और एक कब मैं डा चान लुँगी यहां पर आधा कब बेशन करनी तो में यहां पर करनी है और इसको Lauगतार हम चलाएंगे रहें या बस इतना ही आपको भूनना है तो यह देखिए यह लगतार आपको भूनते जाना है आप भूना जाएगा बेशन तो आपको खुर पता चल जाएगा यह बहुत प्यारा खुसबू आने लग जाती है इसमें से सबसे पहले फ्रेंस घर का जो भी कप या कटोरी हो उससे आप से कर ले उसी से सारा माप ले तो यहां पर मैं ली हूँ तीन चमच यहां पर चीनी आपको ज्यादा मीठा पसंद हो तो एक से दो चमच अब बढ़ा सकते हैं तो यह देखिए मैं चीनी को मिक्स कर रही हूं अच्छी तरीके से अब मैं डालूंगी जो नारियल और दूद में ग्राइंड की थी उसको मैं डाल दूँगी उसके बाल इसको हलके हाथों से धीरे-धीरे में चलाऊंगी और अच्छे से मिक्स करूंगी और यहां पर लोफिले में ही करेंगे अब मैं थोरा सा कलर डाल दी हूँ एलो फूड कलर आपको मतलब जरुवत परेगी तो डालिए यह बिल्कुल अप्सनल है तो यह देखी थोरा सा लूग चेंज करने लिए मैं डाल दी हूँ अब मैं डाली हूँ हरी लाइची का मैं कूट ली थी आपके पास पावडर हो ना उसको भी आप डाल सकते हैं तो यह देखिए यह मिक्स कर रही हूँ और यहां पर भी मैं तो यह देखिए कितना अच्छा से बाइंड होना सुरू हो गया है फ्रेंज तो यह बहुत असान है बनाना फ्रेंज से मिठाई इतना ही टेस्टी लगती है आप बिलीब नहीं कर पाएंगे जब यह बना लेंगे और जब आप खाएंगे तो बोलिएगा यह कितना टेस्ट मिठाई बनके रेडी हुआ है तो यह देखिए बिल्कुल यह फाइनल हो गया बनके मेरा मिठाई अब मैं कंटेनर लूँगी उसके बाद मैं घी लगा दूँगी अगर आपको बटर पर लगानी है तो लगाईनों तो स्कीप कर सकते हैं यह इतना सॉप्ट है कि अपने यह बहुत जल्दी यह deemold हो जाता है तो यहां बंब बटर पर लगा के और मैं सेट कर रही हूं तो यह देखिए कि इतना अच्छा से शेट हो जाता है तो इसको मैं आदे गंटे के लिए फ्रीज में रखुँंगी कि ताकि अच्छे सेट हो जाए तो आपको आदे गंटा ही रखना है तो यह देखिए अच्छे से मैं सेट कर ली हूँ अगर आपको यहाँ पर ड्राइफूद लगानी है तो आप लगा सकते हैं तो यह देखिए आदा गंटा हो गया अब मैं डी मोल्ड कर लूँगी तो यह देखिए बहुत असानी तरीके से डी मोल्ड हो जाता है फ्रेंज यह बिल्कूल मतलब कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी और मैं कटिंग करूँगी आप अपने पसंद से जैसा भी आपको कटिंग पसंद हो आप कटिंग कर सकते हैं तो यहां कितना लुक कितना प्यारा आया है बहुत इसका टेस्ट इतना मेंजिंग है ना मैं क्या बता हूं आपको तो आप इस मिठाई को आप जरू ट्राइ कीजिएगा और थोरा सा मैं यहां पे थोरा बदाम में डाली हूं थोरा अच्छे दिखने के लिए यह देखिए कितना प् कितना प्यारा आया है यह दिखिए आपको दीख रहा होगा तो अगर मेरे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकोन को भी दावार दीजिए गा ताकि जो भी मैं वीडियो डालो सबसे पहले आपको कर दो कर। ला थाए है अश्यार जारा ताकि जो दो कर दो क्ई pacき बाक आपकन है य दो महिर हो ॢभ बलाआ पश्वाद कर दो रहां ताकि रहां ताकि यारहा है अजिए ऑल मुदल कि नहां यार भी दो किeda क tá 싶은 कि ऴ visions या ही है सैकि रहर, вмुद, जो तर देखित फिए है और